हे गाइस, कैसे आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSC circle. तो आज से हम एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं, भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था। ठीक है, तो इसमें क्या होगा कि मैं जो डिस्कस करूँगा, इसमें जो चीज़ें होंगी वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होंगी और ख़ासकर जो प्रीलिम्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होंगी, क्योंकि मैंने इसमें सेलेक्टेड चीज़ें पेश की हैं जो प्रीलिम्स में खासकर पूछी जाती हैं। ठीक है, तो वो चाहे UPSC हो, ठीक है, चाहे आपको PCS, UPPCS देखने को मिले, Rajsthan pcs है, Mppcs है, Bihar pcs है, ठीक है, और जो ये वनडे एग्ज़ाम्स होते हैं, ठीक है, तो Polity सेक्शन जहाँ भी पूछा जाता है आपको सारा यहाँ पे मटेरियल मिलेगा और इससे रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन किसी भी एग्ज़ाम में प्रीलिम्स से रिलेटेड तो नहीं छूटना चाहिए। ठीक है, इसका 90% तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि इसमें कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ठीक है, आपका जो मैं Polity सेक्शन कवर करूँगा, क्योंकि इसमें मैं क्या करूँगा कि जो पाठ्यक्रम है ये संपूर्ण पाठ्यक्रम Polity का रहेगा और टॉपिक वाइज इसको हम डिस्कस करेंगे, हर एक टॉपिक को एक एक टॉपिक को करके डिस्कस करेंगे, ताकि जो आप लोगों के सारे जो क्वेश्चन जहाँ जहाँ से पूछे जाते हैं वो सारे क्लियर हो जाएं और वहाँ से कोई भी अगर क्वेश्चन आए तो आप उसको अटेम्प्ट कर पाएँ। ठीक है, यही मेरा उद्देश्य है इसे बनाने का। ठीक है, क्योंकि क्या होता है कि कुछ चीज़ें क्या होती हैं कि हम लोग डिटेल में चीज़ें पढ़ते रहते हैं, लेकिन जो नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं वो हमसे गलत हो जाते हैं। तो उन नॉर्मल क्वेश्चन और टफ दोनों का कॉम्बिनेशन है ये, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। ठीक है, तो चाहे वो आर्टिकल हो या फिर कोई प्रोविज़न किया गया है किसी भी एक्ट में, और जितने भी ये नवीन आंकड़े हैं जो Polity से संबंधित, जितने ये एक्ट चेंजेस किए गए हैं, एक्टों में चेंजेस किया गया है, ठीक है, और ये जितना भी मतलब अभी ये जो जम्मू कश्मीर वाला है, तो ये भी सारा आपको अपडेटेड यहाँ मिलेगा, हर चीज़ का अपडेट है। और जितने भी इम्पोर्टेंट संशोधन हैं उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे कि कौन-कौन से इसमें क्या-क्या मतलब प्रोविज़न किया गया है। तो हर एक एग्ज़ाम के लिए जो Polity के रिलेटेड है, ठीक है, जिसमें Polity से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर एक एग्ज़ाम में आपको फ़ायदा पहुंचाने वाला है। तो इस वीडियो को देखिए और अगर पसंद आए तो इसमें कमेंट कीजिए कि और वीडियो चाहिए आप लोगों को कि या इस इस टाइप के आप लोग पढ़ना नहीं चाहते हैं, क्योंकि देखो यार, आप लोग पढ़ेंगे तभी मैं पढ़ा सकता हूँ और मेरा पर्पज़ रहता है कि मैं आप लोगों को बेस्ट से बेस्ट चीज़ प्रोवाइड करा पाऊँ। ठीक है, क्योंकि यार मतलब तो यही हुआ कि अगर मैं आपको बेस्ट चीज़ें प्रोवाइड नहीं करा पा रहा हूँ तो इसका मतलब है मेरा कहीं ना कहीं फेलियर है। तो इसलिए मैं मतलब आप लोगों की राय लेना चाहता हूँ। मैंने पहले भी कहा था कि मैं जो सेक्शन वाइज यानी जो सब्जेक्ट वाइज है, सब्जेक्ट वाइज मैं आपको सारे सब्जेक्टों का एक एनालिसिस और ओवरव्यू प्रोवाइड कराऊंगा। तो उसी को लेके मैं काम कर रहा था थोड़ा सा, ठीक है, तो उसी से लेकर मैं ये कोर्स लॉन्च कर रहा हूँ। ठीक है, तो आप लोग बताइएगा जैसा भी हो, और उसके बाद हम इसको आगे मूव ऑन करेंगे। तो एक वीडियो आज बना रहा हूँ, फिर आप जैसा आप लोग बताएंगे उस हिसाब से मैं उसको कंटिन्यू करूँगा। तो मैं आज देख बता देना चाहता हूँ आप लोगों को कि इसमें किस किस टॉपिक को हम कैसे कवर करेंगे इसमें, ठीक है। तो हर एक टॉपिक को डिटेल में कवर किया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो देखो ये भारत का जो संवैधानिक विकास है यानी Constitutional Development of india, इसके बारे में हम लोग फुल डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। उसके सारे भी जितने जो जिस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन हमारा जो संविधान का डेवलपमेंट हुआ, जैसे विकास हुआ, उस सारे एक्ट को देखेंगे उसमें, ठीक है। और ये भारतीय संविधान की कौन कौन सी विशेषताएं हैं यानी फीचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, और ये Preamble के बारे में देखेंगे इसमें, ठीक है। और संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र Union and its Territories जो हैं उसकी, और केंद्र शासित प्रदेश हो गए, और ये Citizenship हो गया, Fundamental Rights हैं, Fundamental Duties हैं, और ये Parliament के बारे में बात करेंगे, president and Vice President के बारे में बात करेंगे, Union Council of Minister के बारे में बात करेंगे, और Governor के बारे में बात करेंगे। तो ये टॉपिक वाइज हर एक टॉपिक का और हर एक टॉपिक का एक वीडियो बनाऊंगा, ताकि आप लोगों को क्या है कि मतलब जैसे पूरा अगर नहीं भी पढ़ना है, किसी एक टॉपिक से कोई प्रॉब्लम है तो वो भी टॉपिक आपका कवर हो जाए, तो टॉपिक वाइज बना दूंगा ताकि आप उस टॉपिक को भी सर्च करोगे तो आपको वो वीडियो मिल जाए, ठीक है। ताकि आपको ये ना हो कि केवल हमको पूरा ही पढ़ना है, ऐसा कुछ नहीं होगा। आपको अगर किसी टॉपिक में दिक्कत है तो वो टॉपिक सर्च करके आप इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये रहेगा इसमें, ठीक है। और आगे बात करें तो ये वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट हो गया, फिर ये Union Council of Minister होती है यानी संघीय मंत्रिपरिषद होंगे, इसके बारे में देखेंगे। और ये राज्यपाल Governor हो गया, और State Legislature के बारे में बात करेंगे हम, केंद्र एवं राज्यों के मध्य जो संबंध होते हैं, ठीक है, उनके बारे में बात करेंगे। और लोकल सेल्फ गवर्नमेंट यानी स्थानीय स्वशासन, सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, सारे ये मतलब एक चैप्टर वाइज हम लोग इसमें डिस्कशन करेंगे, हर एक चैप्टर का एक में डिस्कशन करेंगे। सबॉर्डिनेट कोर्ट हैं, ठीक है, उनके बारे में देखेंगे। और ये देखो ये टॉपिक बहुत ज़्यादा रहता है, ये तो मेंस में भी पूछा जाता है कि न्यायिक समीक्षा, न्यायिक सक्रियता और जनहित याचिका, इसके बारे में हम लोग देखेंगे, ठीक है। और ये आपात उपबंध है जो इमरजेंसी जो प्रोविजंस हैं, और ये संविधान संशोधन देखेंगे, निर्वाचन आयोग के बारे में देखेंगे, संघ लोक सेवा आयोग के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। वित्त आयोग जो होता है यानी फाइनेंस कमीशन, इसका प्रोविज़न क्या है, किस आर्टिकल के अंतर्गत क्या क्या आता है, ठीक है, ये देखेंगे। और विशेष वर्गों के लिए संवैधानिक उपबंध के बारे में बात करेंगे यहाँ पे, ठीक है। और ये जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है, ठीक है, यानी ऑडिटर जो कंट्रोल और एडिटर जनरल होता है, कैग, ठीक है। और ये अटॉर्नी जनरल के बारे में बात करेंगे, नीति आयोग है और विधि आयोग है। तो हर एक सेक्शन को हम सेपरेटली डिस्कस करेंगे ताकि वहाँ से कोई भी क्वेश्चन आपका जो है छूटे ना वहाँ पे, ठीक है। और ये नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी एनआईए में जो अभी प्रोविज़न किए गए हैं, कौन-कौन से बदलाव किए गए हैं न्यू लेटेस्ट वर्जन में, ठीक है, तो उसके बारे में देखेंगे। ये ऑफिशियल लैंग्वेज कौन सी है और क्या-क्या उसके प्रोविज़न है, इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। और ये जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, ठीक है, इसमें क्या-क्या अभी संशोधन किए गए हैं नए, ठीक है, उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। महिला आयोग, ये भी मतलब लेटेस्ट सारा कुछ आपको यहाँ पे लेटेस्ट मिलेगा, जो न्यू, जो न्यू कुछ चेंजेस हुए हैं उनके बारे में, उससे रिलेटेड आपको सब कुछ मिलेगा, ठीक है। और इसमें राज्य जो कुछ राज्य होते हैं उसके लिए विशेष प्रोविज़न होते हैं, उनके बारे में बात करेंगे, ठीक है। और ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो यूनियन टेरिटरी बनाई गई है उसके बारे में भी हम लोग देखेंगे। और संविधान के जो भाग एवं अनुसूचियां हैं, ठीक है, उनको भी हम लोग देखेंगे। तो इसका ये डिटेल में आपको हर एक चीज़ को मिलेगा और इसमें हर एक टॉपिक को एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पे नीति आयोग होगा, ये हर हर एक हर एक एजेंसी के बारे में बात करेंगे। और जो ओबीसी आयोग बनाया गया है, ठीक है, तो उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो जितने भी नए नए लेटेस्ट और पुराने से पुराने और नए से नए जो प्रोविज़न है सब के बारे में हम बात करेंगे और सबका आर्टिकल वाइज चीज़ें हम बताएंगे, ताकि आप लोगों को जो आर्टिकल पूछे जाते हैं वहाँ से वो उसका भी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। और कॉन्सेप्ट भी मैं बताने की यहाँ कोशिश करूँगा जितना हो सकेगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा तो नहीं जैसे मतलब मेंस में पढ़ाते हैं, बट हाँ इतना ज़्यादा हो जाएगा कि अगर PCS का मेंस भी अगर आपको लिखना है तो आपका पूरा क्लियर हो जाएगा चीज़ें। और देखो प्री में भी देखो क्या होता है, जैसे मेंस क्या होता है, मेंस में क्या होता है आपको जैसे UPSC या UPPSC का मेंस लिखना है आपको, तो उसमें क्या होता है कि पहले तो आपको क्या संविधान में प्रोविज़न किए गए हैं उनके बारे में बताना होता है। उसके बाद क्या होता है कि उसमें बताना होता है कि कमियां क्या हैं, ठीक है, उसके लाभ क्या हैं, उसके बाद कंक्लूजन पे आना होता है। तो देखो इसमें क्या है, ये कमियां और लाभ ये चीज़ें तो यहाँ हम नहीं डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ में जितने भी प्रोविज़न होंगे उनके सब के बारे में हम लोग यहाँ बात करेंगे, ठीक है। तो ये डिटेल वीडियो रहेगा आपका। तो आज थोड़ा सा टाइम शायद लग गया है कि इंट्रोड्यूस करने में कोर्स को, क्योंकि यार पता तो होना चाहिए कि हम इसमें पढ़ाने वाले क्या हैं। जैसे क्वेश्चन लिखा जाता है तो उसमें इंट्रोडक्शन में ही पता चल जाता है, जो इंट्रोडक्शन हम लिखते हैं तो उसमें ही पता चल जाता है कि हम इसमें क्या लिखने वाले हैं, कि एग्जामिनर को तभी तो पता चलता है, तभी तो वो आगे आंसर पढ़ता है। तो इसी प्रकार आप लोगों को भी पता होना चाहिए कि इस वीडियो में हम क्या पढ़ाने वाले हैं, तभी तो आप लोग आगे वीडियो देखोगे। इसीलिए थोड़ा सा टाइम लग गया है, तो इसके लिए थोड़ा सा आ, जो टाइम आप लोगों का ले लिया है, तो इसके लिए अगर लग रहा हो आप लोगों को लग रहा हो कि टाइम वेस्ट किया है तो सॉरी यार, बट मुझे इंट्रोड्यूस करना था कोर्स को, इसीलिए इतना टाइम लग गया आज है, ठीक है। ताकि डिटेल में चीज़ें पता होंगी तो आप लोगों को भी ट्रस्ट होगा और मतलब अच्छे से आप लोग उसको एंजॉय कर पाएंगे, ठीक है।
तो शुरू करते हैं आज का जो टॉपिक है हमारा भारत का संवैधानिक विकास, ठीक है। तो इससे आज हम स्टार्ट करेंगे, तो ये पूरा इसमें रहने वाला है। तो देखो संविधान की बात करें तो संविधान का डेवलपमेंट कैसे हुआ, तो उसके बारे में हम बात करेंगे, किस किस प्रकार कौन कौन से एक्ट आए, कौन से चार्टर एक्ट थे, कौन से जो थे, इनके बारे में हम बात करेंगे। तो इसमें भारत का संवैधानिक विकास की अगर बात करें तो संविधान किसी भी देश की जो सर्वोच्च विधि होती है, यानी सुप्रीम लॉ होता है, और देश का संपूर्ण राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था संविधान के अनुसार ही संचालित होता है, ठीक है। तो आ, इंडिया में तो खासकर ये संविधान जो है संविधान के द्वारा ही मतलब सब चीज़ें होती हैं, सबसे ऊपर संविधान है, ठीक है। और हर देश का होता है, ज़्यादातर देशों का, जिसमें लेकिन उन देशों की नहीं कह सकते जहाँ जैसे इस्लामिक लॉ लागू होता है, जैसे कि पाकिस्तान हमारा पड़ोसी देश, उसी को देख सकते हैं, ठीक है। तो उनके बारे में बात नहीं करते हैं, लेकिन जो एक अच्छा डेमोक्रेटिक कंट्री है तो वहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा कि संविधान ही सुप्रीम होगा वहाँ पे, ठीक है। और किसी भी देश के संविधान से शासन के मूलभूत आदर्शों का संकेत मिलता है और साथ ही यह भी स्पष्ट होता है कि सरकार के विभिन्न अंग किस प्रकार से कार्य करेंगे तथा उनके बीच किस प्रकार का अंतर संबंध व शक्ति का संतुलन होगा। और संविधान जो होता है वो सरकार के साथ जनता के संबंधों का भी निर्धारण करता है। तो संविधान के द्वारा ही हम चीज़ों को समझ पाते हैं कि इस देश की कैसी स्थिति हो सकती है, क्योंकि अगर जहाँ या रूल एंड रेगुलेशन नहीं होंगे तो आप कैसे मतलब चीज़ों को करेंगे। जैसे आपको पढ़ाई को, आपको किसी चीज़ को सब्जेक्ट को तैयार करना है या Upsc की पढ़ाई करना है तो उसके लिए एक प्रॉपर आपका एक प्रॉपर आपका जो देखने को मिलेगा कि आपका प्रॉपर प्रोग्राम होगा, उस पर योजना बनाओगे कि हाँ आज इस दो घंटे हमको Polity पढ़नी है, चार घंटे हमको हिस्ट्री पढ़नी है, ऑप्शनल का भी पढ़ना है, प्रीलिम्स का भी देखना है, प्रैक्टिस भी करनी है, आंसर राइटिंग भी करनी है, ऐसे भी लिखना है। तो पूरा ये आपका प्रोफॉर्मा दिन भर का तैयार होता है। उसी प्रकार संविधान में क्या होता है कि पूरा जो प्रोग्राम होता है हर एक चीज़ के बारे में पूरे आर्टिकल होते हैं, उनमें प्रोविज़न दिया रहता है कि क्या क्या हम मतलब किसके अंतर्गत क्या क्या नियम हैं और लॉ हैं और उनके बाद क्या क्या करेंगे। और उस जनता का भी उन तो उन पर मतलब सरकार पर विश्वास बनता है, ठीक है। और उसके संबंध में वो मतलब सरकार से जनता भी कनेक्ट होती है। तो ये है। और यद्यपि अगर बात करें तो जो भारतीय संविधान का निर्माण भारतीय प्रतिनिधियों से निर्मित एक संविधान सभा द्वारा किया गया था, परंतु इसमें उल्लिखित अधिकांश प्रावधानों का विकास भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान हुआ है। इसका संक्षिप्त विवरण निम्नवत है। तो देखो, जो संविधान सभा है उसके द्वारा भारत का संविधान का निर्माण किया गया था, बट जो संविधान सभा है ये कैसे बनी, उसकी कैसी पृष्ठभूमि थी, कैसे कैसे उसको डेवलप किया गया, तो उसको हम लोग आगे देखेंगे। तो उसमें जो ब्रिटिश शासन में जो थे प्रोविज़न किए गए थे, जिससे पहले ही डेवलप होना शुरू हो गया था संविधान, जहाँ जहाँ से हम लोगों ने प्रोविज़न लिए हैं उनके बारे में देखते हैं। तो अगर उनके बारे में बात करें तो ये है हमारा संक्षिप्त विवरण, ठीक है, जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि मतलब थोड़ा सा जूम करते हैं ताकि पूरा ये आ जाए, ठीक है। हम्म हाँ, तो ये पूरे प्रोविज़न आपको देखने को मिलेंगे। तो ये भारत का संवैधानिक विकास है, टोटल पूरा जितना है, जिस प्रकार से हमारे संविधान का विकास हुआ है। तो देखो पहले क्या था कि हमारा जो भारत था वो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने पहले शासन करना, ये मतलब व्यापार करने आए थे, व्यापार के लक्ष्य से आए थे। बट इन्होंने क्या किया, जब यहाँ देखा कि ऐसी अपॉर्चुनिटी है तो इन्होंने सत्ता को ही हथिया लिया, भारत के भारत पर शासन करने लगे। तो ये पहले ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत भारत में शासन होता था। उसके अंतर्गत कौन-कौन से एक्ट आए हैं तो उनके बारे में बात करते हैं, और उसके बारे में उसके बाद बात करेंगे जो ब्रिटिश क्राउन है, ठीक है, उसके अंतर्गत कौन-कौन से आए हैं उनके बारे में बात करेंगे हम लोग, ठीक है। तो इसमें रेगुलेटिंग एक्ट है सत्रह सौ तिहत्तर का, ठीक है। ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत सबसे पहला एक्ट आया था जिससे मतलब ये भारत में लॉ यानी कानून बनना शुरू हुए थे, ठीक है। उसके बाद ये पिस्ट पिट्स इंडिया एक्ट आया सत्रह सौ चौरासी का, चार्टर एक्ट आया सत्रह सौ तिरानबे का, चार्टर एक्ट आया अठारह सौ तेरह का, और ये चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस का आया, और चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन का आया। तो इसके बाद ये मतलब ये इतने आपको प्रोविज़न देखने को मिलेंगे जो ये थे ब्रिटिश जो जो मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसी के अंतर्गत ये चार्टर एक्ट आए थे, ठीक है। उसके बाद ये चार्टर एक्ट के बाद ये जो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ अट्ठावन था, उसके अंतर्गत जो सत्रह सौ मतलब अठारह सौ सत्ता अठारह सौ सत्तावन का जो ये विद्रोह हुआ था, ठीक है, तो उसी से फिर ब्रिटिश क्राउन ने जो ब्रिटिश शासन शासक थे वहाँ के, उन्होंने अपने हाथ में सत्ता ले ली ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, और जितने भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकार थे भारत पर, ठीक है, उनको समाप्त कर दिया। तो ये ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत फिर उसके बाद भारत में शासन किया जाने लगा। तो भारत में पहला ये आया था ब्रिटिश क्राउन के संबंध में जो अधिनियम आया था, तो भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन आया था, ठीक है। उसके बाद भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ आया था, फिर भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानबे आया, और भारत परिषद अधिनियम आया उन्नीस सौ उन्नीस सौ नौ और उन्नीस सौ नौ ये भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ आया। उसके बाद भारत शासन अधिनियम जो था ये उन्नीस सौ उन्नीस आया, ठीक है। इसके अंतर्गत क्या है, जब उन्नीस सौ उन्नीस स्टार्ट हुआ था तो इसमें मतलब शासन की बात की गई, तो इसमें क्या हुआ कि जो भी थे, जो स्टेट थे उनको थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी, यहाँ से स्टार्ट की गई थी, ठीक है। और ये भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस आया। इससे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोविज़न हमारे संविधान में जो हैं इंक्लूड किए गए हैं, तो ये भी इम्पोर्टेंट होता है। और उसके बाद लास्ट ये था जो ब्रिटिश क्राउन का, तो ये भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस का था। तो इस प्रकार हमारे जो है संविधान का निर्माण हुआ था और भारत को आज़ादी मिली थी। और उसके बाद हमारा जो संविधान लागू हुआ था तो पूर्ण रूप से छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था, ठीक है। तो उसी के संबंध में अब हम डिटेल में पढ़ेंगे एक एक रेगुलेटिंग एक्ट, मतलब पहले ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत जो ये रेगुलेटिंग एक्ट हैं जितने भी, इनके रेगुलेटिंग एक्ट और चार्टर एक्ट, इनको पढ़ेंगे। उसके बाद ब्रिटिश क्राउन पे आएंगे और फिर भारत को आज़ाद कराएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हम पूरा पढ़ने वाले हैं। तो इसमें अगर बात करें तो ये जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था सत्रह सौ तिहत्तर का, ठीक है। तो इसमें क्या था, तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री ये जो थे, तो थोड़ा सा जूम आउट करते हैं। हम्म तो इसमें क्या था कि तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री नार लॉर्ड नॉर्थ द्वारा गोपनीय समिति यानी सीक्रेट कमेटी की सिफारिश पर सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में पारित एक्ट को रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर की संज्ञा दी थी। तो ये मतलब लॉर्ड नॉर्थ के द्वारा, जो वहाँ के प्रधानमंत्री थे ब्रिटिश के, उनके द्वारा ये मतलब रेगुलेटिंग एक्ट की संज्ञा दी गई थी। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसको रेगुलेटिंग एक्ट किसने नाम दिया था, तो ये ये मतलब पूछा जाता है, ठीक है। और इस अधिनियम के द्वारा बंगाल के Governor को गवर्नर जनरल कहा जाने लगा और बंगाल के पहले governor general Lord Warren Hasting यानी लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग थे, ठीक है। तो ये मतलब पहले गवर्नर जनरल बने जो बंगाल के, ठीक है। तो इसी एक्ट के अंतर्गत बनाए गए। और इसी एक्ट के अंतर्गत अगर बात करें तो इस अधिनियम के अंतर्गत कलकत्ता में सत्रह सौ चौहत्तर में एक सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई, जिसका मुख्य जो न्यायाधीश की बात करें तो एक मुख्य न्यायाधीश था और तीन अन्य जज थे। तो ये तीन लोग इसको मतलब इसमें आए थे, ठीक है। तो ये आ, मतलब चार सदस्यीय एक कोर्ट बनाया गया था जो हाई कोर्ट था, ठीक है, मतलब सुप्रीम कोर्ट कह सकते हैं, उस समय का सुप्रीम कोर्ट था। तब मतलब हमारे यहाँ एक मतलब न्यायिक ये आ, कोर्ट की स्थापना की गई थी पहली बार, ठीक है। तो इसके अगर बात करें कि जज कौन थे जो सुप्रीम कोर्ट बनाया गया था, तो इसके सर एलिजा एम्पे, इसके जो आपको देखने को मिलेगा इसके जो मुख्य न्यायाधीश थे, ठीक है, जो कलकत्ता में स्थित था, ठीक है। तो ये पूछा जाता है कि इसके जो पहले न्यायाधीश थे कौन थे और ये सत्रह सौ चौहत्तर में कौन सा एक्ट बनाया गया था, मतलब कौन सा आ, मतलब सत्रह सौ चौहत्तर में, या पूछ लिया जाता है कि सत्रह सौ तिहत्तर का जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था उसके अंतर्गत किन किन चीज़ों का निर्माण किया गया था। तो देखो क्या हुआ कि बंगाल का पहला गवर्नर जनरल हमको मिल गया और उसके बाद जो एक हाई कोर्ट मिल गया बंगाल में, ठीक है, कलकत्ता में जो जिसकी स्थापना की गई और उसके मुख्य न्यायाधीश थे सर एलिजा एम्पे, ठीक है। तो देखो यार यहाँ हमारा मतलब ये है कि आप लोगों को कॉन्सेप्ट मतलब ऐसे बताना नहीं है, हमको कॉन्सेप्ट यहाँ रटाना है, आपको कॉन्सेप्ट भी पता चल जाए और आपको चीज़ें याद भी हो जाएँ, ठीक है। और दो तीन बार वीडियो देख लेना भाई, यकीन से कह रहा हूँ आप लोगों को कि आप अगर दो तीन बार इस वीडियो को देख लोगे तो आपको यहाँ से क्वेश्चन तो कोई गलत होने वाला नहीं है आपका, ठीक है, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बस चुने चुने इसमें ये कुछ मतलब पॉइंट आपको देखने को मिलेंगे इसमें, ठीक है। और ये नहीं कि वन लाइनर है, वन लाइनर नहीं है ये, मतलब ऐसा है कि कॉन्सेप्ट भी है और साथ साथ में उसके जो फैक्ट हैं उनको भी ऐड किया है, तो है बिल्कुल उसी तरह। लेकिन जो जैसे आप लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में लिखा होता है, तो यार ज़्यादा डिटेल में पढ़ने से क्या मतलब है जब उसका क्वेश्चन ही नहीं पूछा जा रहा है। क्वेश्चन जहाँ से आए अगर उसको शॉर्ट में आप कहीं से नोट्स मिल रहा है तो हम क्यों वो रामायण पढ़ने बैठ जाएं, इतनी बड़ी जो लक्ष्मीकांत की बुक है, तो उसको पढ़ने से क्या मतलब है जब हम चार पाँच घंटे में इसका पूरा रिवीजन कर सकते हैं, तो उसे पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है, मुझे नहीं लगता, ठीक है। तो ये था हमारा जो रेगुलेटिंग एक्ट। अब उसके बाद देखते हैं ये पिट्स इंडिया एक्ट आया सत्रह सौ चौरासी का। तो ये पिट्स इंडिया एक्ट में बात करें तो इस एक्ट के अंतर्गत एक नियंत्रण बोर्ड की स्थापना की गई जिसे बोर्ड ऑफ कंट्रोल के नाम से जाना गया है, ठीक है। और सैनिक, असैनिक तथा राजस्व संबंधी मामलों को जो राजस्व संबंधी संबंधी मामलों को नियंत्रण बोर्ड के अधीन कर दिया गया। तो ये जो मतलब राजस्व, सैनिक, असैनिक जो प्रोविज़न थे ये जो ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अंतर्गत थे। और भारत में गवर्नर जनरल के परिषद की जो सदस्य थे ये इसकी संख्या अगर बात करें तो इसमें चार सदस्य तथा चार सदस्यों को बढ़ाकर छः कर दिया गया था। पहले चार ये परिषद में जो गवर्नर जनरल की परिषद होती थी उसमें चार सदस्य होते थे, उसके बाद बढ़ाकर ये छः कर दिए गए पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा। तो ये भी पूछा जाता है कि परिषद के जो सदस्यों की संख्या कब बढ़ाई गई थी और ये मतलब राजस्व अधिकार किसे दिए गए थे, बोर्ड ऑफ कंट्रोल कब बना था, तो ये पूछा जाता है। और कंपनी के जो व्यापारिक एवं राजनीतिक कार्यों को एक दूसरे से अलग कर दिया गया था यहाँ पे, ठीक है। पहले क्या होते थे कि जो गवर्नर जनरल होता था उसी के पास व्यापारिक और राजनीतिक दोनों अधिकार होते थे, बट बाद में क्या किया गया कि इसे ख़त्म कर दिया गया। इसके सब दोनों के जो आ, कंपनी के व्यापारिक और राजनीतिक कार्यों को एक दूसरे से अलग कर दिया गया, ठीक है। तो वो और ज़्यादा, क्योंकि ये बहुत अच्छे से काम कर नहीं पा रहा था। जो सत्रह सौ रेगुलेटिंग सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आया था तो इसमें क्या था कि जो प्रोविज़न थे तो वो मतलब उसकी कमियों को दूर करने के लिए पिट्स इंडिया एक्ट लाया गया था। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो इसमें मेंशन नहीं है तो मैंने उसको अलग से फैक्ट बता दिया, ठीक है।
अब आते हैं 1786 का जो अधिनियम आया था, तो इसमें क्या क्या प्रोविज़न किए गए थे। तो इस अधिनियम के द्वारा गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस को मुख्य सेनापति की शक्तियां प्रदान की गई थी, ठीक है। तो ये मतलब सेनापति की शक्तियां इन्हें दे दी गई जो गवर्नर जनरल हुआ करता था। और विशेष परिस्थितियों में गवर्नर जनरल को अपनी परिषद के निर्णय को रद्द करने का अधिकार प्रदान किया गया, क्योंकि जो परिषद होती थी क्या होता था कि ये जो कोई भी गवर्नर जनरल कोई काम करना चाहता था, कोई वैसा काम करना चाहता था, तो ये परिषद क्या होती थी कि वो मतलब उसको करना करने से मना कर देती थी। तो इसीलिए उसको ये विशेष प्रोविज़न दिए कि जो सेना मुख्य सेनापति की शक्तियाँ दे दी गई कि आप सेना से कोई भी काम करवा सकते हैं, ये आपके अंडर में रहेंगे। जैसे कि इस समय राष्ट्रपति होते हैं जो मतलब उसकी जो सेनाओं की जो सर्वोच्च शक्ति होती है, सेना का कमांडर जो होते हैं वो राष्ट्रपति को दिया जाता है, उनको पूरा उसका प्रोविज़न, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग पहले भी हुआ करता था। और इसमें एक मतलब परिषद जो होती थी तो इनके निर्णय को भी रद्द ये कर सकते थे। तो ये भी मतलब ये भी विशेष परिस्थितियों में, सभी परिस्थितियों में नहीं, विशेष परिस्थितियों में यही चीज़ की जाती थी, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें तो ये चार्टर अधिनियम आया था जो सत्रह सौ तिरानबे का। तो इसमें अगर बात करें तो इस एक्ट के अंतर्गत कंपनी के व्यापारिक अधिकारों को 20 वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया गया था। और इस अधिनियम के द्वारा बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अधिकारियों का वेतन भारतीय कोष से दिया जाने लगा और जो गवर्नर जनरल का बम्बई मद्रास प्रेसिडेंसियों पर जो अधिकार जो है स्पष्ट हो गया था, ठीक है। तो ये बम्बई और जो मद्रास प्रेसिडेंसी थी यहाँ पर ये जो चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानबे का था, इसी के अंतर्गत स्पष्ट अधिकार हो गया था इनका, ठीक है। और बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अधिकारियों का जो वेतन होता था वो भारतीय कोष से दिया जाता था। और इसमें क्या था कि व्यापारियों को जो कंपनी था उसके व्यापारियों के जो मतलब कंपनी थी उसके व्यापार, उसे व्यापार करने के लिए 20 वर्ष और इसके मतलब बढ़ा दी जाती थी। क्योंकि क्या होता था कि ब्रिटिश क्राउन से जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इन्हें परमिशन दिया था कि जाओ भाई आप इंडिया के मतलब यहाँ से ये जो नॉर्थ ईस्ट कंट्रियों में व्यापार करने के लिए आए थे, तो इनको परमिशन दिया जाता था 20 वर्ष या 20 वर्ष बढ़ाया जाता था कि 20 वर्ष तक आपको आपके पास परमिशन है, आप व्यापार कर सकते हैं। लेकिन जब वो ख़त्म हो जाता था 20 वर्ष तो इनको पारित कराना होता था फिर से वहाँ से Parliament से, तो उनको मिलता था। तो ये 20 वर्ष का ये मतलब इनको टाइम पीरियड बढ़ा दिया गया था और ये मतलब ये प्रोविज़न किए गए थे इसमें, ठीक है। तो ये पूछा जाता है कि ये मतलब ये इसमें क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल के जो अधिकारी होते थे उनके वेतन को कहाँ से दिया जाता था और ये बम्बई प्रेसिडेंसियों की जो अधिकार कब इनको प्राप्त हुआ था, किस एक्ट के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट है चार्टर एक्ट जो हमारा आया था अठारह सौ तेरह का। तो इसमें इस एक्ट के द्वारा कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिए गए थे, परंतु उनका चीन से व्यापार और चाय के साथ एकाधिकार बना रहा था, ठीक है। तो चीन के साथ जो और ये चाय का व्यापार, ठीक है, चीन से व्यापार और चाय का व्यापार इंडिया के साथ, ये एकाधिकार बना रहा था। अन्य अन्य इनके जो व्यापारिक अधिकार थे वो समाप्त कर दिए गए थे, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है यहाँ पे। और कंपनी को अगले 20 वर्षों के लिए भारतीय प्रदेशों तथा राजस्व पर नियंत्रण का अधिकार दिया गया था। फिर से ये 20 वर्ष बढ़ा दिया गया था, क्योंकि पहले जो ये जो तिरानबे में बढ़ाया गया था, फिर ये ख़त्म हो गया था 2012 में, तो इसको फिर से बढ़ाया गया था 20 वर्ष के लिए। और सभी अंग्रेज व्यापारियों को भारत से व्यापार करने की छूट प्रदान करी करी गई थी इसमें, ठीक है। तो जो सभी अंग्रेज व्यापारी थे उसमें भारत में व्यापार कर सकते थे ये लोग। और इस एक्ट के अंतर्गत भारतीयों की शिक्षा के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए व्यय करने का प्रावधान किया गया था। और ये इम्पोर्टेंट है, बहुत इम्पोर्टेंट है, कई बार पूछा। देखो ये दो क्वेश्चन, ये वाला हम व्यापार जो चीन के साथ व्यापार और चाय का व्यापार, ठीक है, ये क्वेश्चन, और ये तुम्हारा जो है कि जो शिक्षा पर खर्च करने का प्रोविज़न कब किया गया था पहली बार, ठीक है, तो ये एक लाख रुपए व्यय करने का प्रावधान किया गया था, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और तीसरा ये इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा है कि जो ईसाई मिशनरियों को भारत में धर्म प्रचार हेतु छूट प्राप्त की गई थी, तो मतलब धर्म प्रचार के लिए भी जो ईसाई मिशनरी थे तो उनको छूट प्राप्त की गई थी, तो ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। और देखो ये ये वाला जो क्वेश्चन है, ठीक है, भारत के जो सभी व्यापारियों को भारत से व्यापार करने की जो छूट दी गई थी, ये जो एक्ट में प्रोविज़न किया गया था 1813 में, तो ये IAS में स्टेटमेंट के फॉर्म में पूछा जाता है। ये भी IAS में स्टेटमेंट के फॉर्म में पूछे जाते हैं, फिर ये भी पूछा जाता है, लेकिन ये PCS के अकॉर्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, और जो अदर एग्ज़ाम होते हैं उनके लिए ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों पे आप लोगों को फोकस करना चाहिए। तो ये देखो, ये इम्पोर्टेंट है, ये इम्पोर्टेंट है और ये तीनों इम्पोर्टेंट है ये वाले, तो इनको रट लेना है आपको, दो तीन बार वीडियो देख लेना है तो आपको ये क्लियर हो जाएगा आई होप, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा चार्टर अधिनियम 1833 का। तो इसमें देखते हैं क्या क्या प्रोविज़न किए गए थे जो चार्टर अधिनियम 1833 का था, ठीक है। तो इसमें अगर प्रोविज़न की बात की जाए तो देखो इस अधिनियम के द्वारा कंपनी के जो चीन के साथ तथा चाय के व्यापार को के जो व्यापार करने के एकाधिकार को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया यहाँ पर, ठीक है। ये पूर्णतः समाप्त कर दिया गया और उसे केवल राजनीतिक कार्य ही करने थे, तो राजनीतिक कार्यों पर केवल अधिकार रह गया इनका, बाकी सारे जो है जो व्यापार थे एकाधिकार के वो सारे, चाहे वो चीन के साथ हों या चाय के जो व्यापार थे आपके चीन के साथ और इंडिया के साथ, सारे समाप्त कर दिए गए थे, ठीक है, कंपनी के। तो ये हमारा हो गया, ठीक है।
ये इम्पोर्टेंट होता है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, चाहे वो स्टेट PCS हो या Upsc हो, हर जगह स्टेटमेंट में पूछ लेते हैं। Upsc में स्टेटमेंट में दे देंगे और PCS में आपका जो है ऑप्शन में दे देंगे, या मतलब कुछ मिलान करने के लिए दे देंगे, जो वो सुमेलित करने वाले नहीं क्वेश्चन आते हैं तो वहाँ पूछ लिए जाते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और देखो ये टॉपिक कोई भी नहीं पढ़ाता है, चाहे आप किसी भी कोचिंग में पढ़ने जाओगे वहाँ भी कोई नहीं ये टॉपिक पढ़ाएगा। उसमें ये कह के टॉल देते हैं कि मतलब ये हिस्ट्री वालों का जो जो पोर्शन है, और Polity वाले कहेंगे ये मतलब Polity वाले एलिगेशन डाल देंगे कि ये हिस्ट्री वालों का पोर्शन है, ठीक है, और हिस्ट्री वाले कहेंगे ये Polity का सेक्शन है। इसलिए ये क्वेश्चन, ये जो सेक्शन होता है कोई ढंग से पढ़ाता ही नहीं इसको है, ठीक है। तो इससे इसको जो है अच्छे से आप लोगों को पढ़ना है। और यहाँ से हर क्वेश्चन में ये जो टॉपिक होता है इसे हर क्वेश्चन में दो तीन क्वेश्चन तो पूछे ही जाने हैं, चाहे भी कोई एग्ज़ाम हो, ठीक है। तो ये रहा आपका दूसरा प्रोविज़न किया गया था कि राजस्व पर जो कंपनी के अधिकार को पुनः 20 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया था, तो 20 वर्ष और बढ़ा दिए कि मतलब ये राजस्व के जो मतलब राजनीतिक कार्य थे उस पर कार्य कर सकते हो, और राजस्व के कंपनी के अधिकारों को पुनः बढ़ाया गया। और बंगाल का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल हो गया था, और जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक को भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया था। तो देखो लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे तो उन्हें भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया था चार्टर एक्ट 1833 के अंतर्गत। बहुत ही इंपॉर्टेंट अगेन क्वेश्चन है, ठीक है। और इसमें जो ये बने थे, ठीक है, तो मतलब पहले बंगाल के गवर्नर जनरल बने थे 1773 में, ठीक है, जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था। और जो जो फिर बाद में क्या हुआ कि बंगाल का गवर्नर जनरल अब भारत का गवर्नर जनरल बन गया। और ये पहले देखो ये पूछा जाता है कि कौन पहला भारत का गवर्नर जनरल था, ठीक है, बंगाल का कौन पहला गवर्नर जनरल था। और जो ये था कि बंगाल का गवर्नर जनरल जो भारत का गवर्नर जनरल किस एक्ट के अंतर्गत बना। तो देखो घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछते हैं और वही सेम आंसर वही रहता है, ठीक है, थोड़ा सा चेंजेस। तो इन चीज़ों को आप लोगों को थोड़ा सा कंसीडर करना चाहिए। और ये गवर्नर जनरल की परिषद में विधि सदस्यों के रूप में लॉर्ड मैकाले को शामिल किया गया था। मतलब एक विधि मतलब लॉ एक जो चार सदस्यीय विधि आयोग का निर्माण किया गया था, यानी लॉ कमीशन का निर्माण किया गया था। और इसके जो चेयरमैन थे तो ये लॉर्ड मैकाले थे, उन्हीं को परिषद में भी जगह दी गई थी जो गवर्नर जनरल की परिषद होती थी, ठीक है। तो ये लॉ कमीशन के चेयरमैन थे और इसमें चार सदस्य और होते थे, और इसी को मतलब गवर्नर जनरल की परिषद में भी एक सदस्यता के रूप में इनको दिया गया था, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो विधि जो जो गवर्नर जनरल की परिषद में विधि आयोग जो था उसका कौन चेयरमैन था, ठीक है। तो ये भी पूछा जाता है। तो 1834 में इसका डेट भी, जो छोटे एग्ज़ाम होते हैं वनडे वाले एग्ज़ाम या PCS वगैरह होते हैं, जैसे Bihar pcs या जो स्टेट के अदर एग्ज़ाम होते हैं Upsc और भी पेट एग्ज़ाम होने वाला है, तो उसमें भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मतलब कब विधि आयोग का की स्थापना हुई, उसके प्रथम जो अध्यक्ष कौन थे, तो और उसमें कितने सदस्य थे। तो ये मतलब छुटपुट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं छोटे एग्जामों में। और बड़े एग्जाम में क्या होता है, स्टेटमेंट दे देते हैं, तो बस यही अंतर होता है, बाकी कुछ नहीं है। बाकी सारा आपको देखने को मिलेगा, वहीं से क्वेश्चन मिल जाते हैं, ठीक है। और बात करें तो इस एक्ट के अंतर्गत एक विधि आयोग की स्थापना जो मैंने बात की की गई थी और एलन बरो द्वारा दास प्रथा और गैर कानूनी घोषित किया गया था। मतलब जो दास प्रथा थी तो एलन बरो के द्वारा विधि आयोग की के अंतर्गत ही ये मतलब जब बना था, उसके बाद एलन बरो ने इसकी जो घोषणा की थी, दास प्रथा को गैर कानूनी घोषित कर दिया था इसी के एक्ट के अंतर्गत, ठीक है। तो ये सारे प्रोविज़न थे। तो दास प्रथा का दमन किसने किया था, तो ये क्वेश्चन आता है, तो एलन बरो, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो इसी के अंतर्गत था। और इस चार्टर की अगर बात करें मुख्य विशेषता, तो चार्टर एक्ट 1833 ने सिविल सेवकों जो सिविल सेवकों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता का आयोजन प्रारंभ करने का प्रयास किया था, परंतु कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के विरोध के कारण इस प्रावधान को समाप्त करना पड़ा था। तो पहले इन्होंने ऐसा प्रोविज़न किया था कि मतलब जो खुली प्रतियोगिता आयोजित कराई जाए जो सिविल सेवक होते हैं, ठीक है, लेकिन बट जो उसमें कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ने इंटरफेरेंस कर दिया था, तो ये लोग वो नहीं काम कर पाए थे, बट इन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया था, ये जो एक्ट आया था इम्पोर्टेंट था, ठीक है। नेक्स्ट था हमारा चार्टर अधिनियम 1853 का। तो इसमें अगर बात करें तो इसमें इस चार्टर के अंतर्गत गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी कार्यों को प्रशासनिक कार्यों से पृथक करने की व्यवस्था की गई थी और विधि निर्माण हेतु भारत के लिए अलग बारह सदस्य जो बारह सदस्यीय विधि परिषद यानी लेजिस्लेटिव काउंसिल की स्थापना की बात की गई थी और सरकारी नियुक्तियों के लिए प्रतियोगिता परीक्षा का प्रावधान किया गया था। तो यहाँ पे आके प्रतियोगिता परीक्षा की मतलब बात की गई है, बट सिविल सेवकों के लिए अभी तक ये प्रोविज़न नहीं था, अब अच्छे से उसके मतलब खुली प्रतियोगिता नहीं थी, लेकिन प्रतियोगिता परीक्षाओं का स्टार्टिंग कर दी गई थी यहाँ पर से, ठीक है। तो ये मतलब ये बारह सदस्यीय परिषद का की स्थापना की गई थी इसमें, ठीक है, विधान परिषद की स्थापना की गई थी और खुली प्रतियोगिता, तो दो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं इस एक्ट की थी। तो देखो जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वही मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, तो ज़्यादा आप लोगों को स्ट्रेस लेने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है।
तो देखो ये हमारे आज के हो गए जो जितने हम लोगों ने पढ़े हैं ये एक्ट। तो देखो ये पहला वीडियो था, इंट्रोड्यूस हमने भी किया, तो थोड़ा बहुत बड़ा लेक्चर हो जाएगा, तो इतना ही आज रखते हैं, कल पूरा कवर कर लेंगे इसको, ठीक है। बाकी जितना टॉपिक रहेंगे आगे के जितने भी आएंगे तो उसमें इतना टाइम नहीं लगेगा, तो आधे घंटे या मतलब 40 मिनट में कोई भी कितना भी बड़ा टॉपिक होगा मैं कवर करके उसमें दे दूंगा, ठीक है। तो एक टॉपिक चालीस घं-, चालीस मिनट में अगर पूरा हो जाता है तो आपके लिए सफिशेंट है, और आपको डिटेल में चीज़ें भी मिल रही हैं, शॉर्ट में और डिटेल में दोनों मिल रही हैं, ठीक है। तो ये हम लोगों ने आज पढ़ा जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत जितने भी एक्ट आए, जैसे जैसे मतलब डेवलप हुआ, संविधान की जो भारत में शुरुआत हो गई थी तो वहीं से हो गई थी, 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट था, ठीक है। उसके बाद जब संविधान बनाया गया तो कोई ना कोई प्रोविज़न जो है आपको देखने को मिल जाते हैं कहीं ना कहीं पे, ठीक है। तो आगे भी हम संविधान में बात करेंगे, जहाँ भी कोई भी प्रोविज़न आएगा कि किस एक्ट से क्या चीज़ें ली गई हैं तो वो भी हम लोग डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए यहाँ ही इतना ही रखते हैं, और ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत जो भी एक्ट हैं उसको कल देखेंगे हम, और भारत को आज़ाद करवाएंगे अच्छे से, ठीक है। उसके बाद आगे मूव ऑन करेंगे। आप लोग अपना फीडबैक दीजिए कि क्या ये चीज़ें अच्छी लग रही हैं आपको, अगर अच्छी लग रही हैं तो चीज़ें बताइए, मैं उसको और डिटेल में आपको Polity का ही नहीं अदर भी सब्जेक्ट लेके आऊँगा, अगर आप लोग ऐसी डिमांड कर रहे हैं, ऐसे पॉइंट वाइज क्वेश्चनों को अगर आप पसंद कर रहे हैं तो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।